हेलो मेरे निजित निमित bpsc चयनित शिक्षक साथी, शिक्षा जगत से जुड़े तमाम प्रकार के अधिकारी और युवाओं को अभिनंदन। टुडे न्यूज में आप सभी का एक बार स्वागत है। फ्रेंड्स, शाम तक की सभी ताज़ा अपडेट्स लेकर मैं परजन हूँ। खबरों की शुरुआत हो इससे पहले आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट करोगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगता है तो आपकी एक लाइक बनती है। तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। बिहार के सभी शिक्षकों के लिए क्या आ रही है जुड़ी अपडेट्स। जी हाँ फ्रेंड्स, सबसे ताज़ा तरीन खबरें आ रही है यू डैश ई शिक्षा कोष को लेकर आया है निर्देश। एक अक्टूबर से पहले यू डैश ई शिक्षा कोष को लेकर के बिहार के तमाम प्रकार के शिक्षक जो जो bpsc है, नियोजित है, नियमित है, सभी को लेकर आ रही है अपडेट कि यू डैश ई शिक्षा कोष ऐप बयासी स्तर से ऑपरेटर के द्वारा आपका अपडेट किया जाएगा और उसके बाद आपका एक अक्टूबर से ऑनलाइन हाजिरी पर वेतन भुगतान वाली प्रक्रिया चलेगी और यह प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। जी हाँ, तो आपके एच एम इस प्रक्रिया को अपडेट बीआरसी स्तर से ऑपरेटर से करा सकते हैं या ऑपरेटर साहब आपको बीआरसी स्तर पर बुलाकर अपडेट करा सकते हैं। तो ये आपकी प्रक्रिया शुरू हो गई है और आपको बताते हैं कि यूँ कहें कि यह प्रक्रिया बहुत आगे बढ़ चुकी है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चूक रहे हैं तो अपने से बीआरसी स्तर से ऑपरेटर से बात करिए, क्या मेरी अपडेट प्रोफाइल हो चुकी है शिक्षा कोष ऐप पर? अगर हाँ तो ठीक है, नहीं तो आप अपडेट जरूर करा लें। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि इसमें अपडेट कराना ही कराना है। दूसरी ओर खबर की ओर रुख करते हैं। एक अक्टूबर नहीं हुआ इस डैश कोड पर अपडेट ई शिक्षा कोष वाली, तो आपका वेतन बंद होना तय हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इसे चूके नहीं। दूसरी ओर खबर के रुख करते हैं। ईपीएफओ को लेकर के न्यू एसएमएस आपके मोबाइल पर आने शुरू हो गए हैं, यानी ईपीएफओ से कटौती आपके दिखाना शुरू हो गया है। फ्रेंड्स, जून तक की कटौती का नज़र आ रहा है और सीलिंग प्रक्रिया है एक लाख पच्चीस हज़ार प्लस ईपीएफओ आपकी कटौती। जी हाँ फ्रेंड्स, प्लस का मतलब कि इसमें अलग अलग भिन्न भिन्न तरह के इसमें पेमेंट्स अलग अलग शिक्षकों के लिए है। तो एक लाख पच्चीस हज़ार ईपीएफओ कटौती आपकी दिखा रही है। तो फ्रेंड्स, और अगर आप कॉल से, मिस कॉल से पता करना चाहते हैं बैलेंस, तो वह प्रक्रिया लगभग लगभग स्टॉप हो गई है। जब भी आप मिस कॉल करते हैं तो इस केवाईसी का निर्देश मिलता है, तो केवाईसी आपको कराना नहीं है, आपका ऑलरेडी मैसेज आएंगे। यह टेक्निकली इशूज ईपीएफओ के लिए है। नेक्स्ट खबर की रुख करते हैं। शिक्षकों का जो है मूल्यांकन की कार्य प्रगति पर आई। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बता दें कि शिक्षक आज सभी बीआरसी स्तर पर बनाए गए क्लस्टर में काम करते नजर आए और मूल्यांकन करते नजर आए। जी हाँ फ्रेंड्स, आज विषयवार मूल्यांकन करना है और आपको बता दें कि समांकन के रूप में आपको अलग अलग विषय से संबंधित हर जो छात्र छात्राएं हैं कक्षा बार अलग अलग आपको फॉर्मेट में भरना है। उसके बाद रजिस्टर तैयार करना है, प्रगति पत्र बांटना है। और पाँच अक्टूबर को तो विशेष है, क्योंकि पाँच अक्टूबर को आपको सौंपे जाना है प्रगति पत्र। इसी बीच एक बड़े अपडेट है कि आपके ये प्रगति पत्र के रूपरेखा बदल भी सकते हैं, लेकिन इसके लिए क्या कुछ करना होगा तो फ्रेंड्स आपको बता दें, इसके लिए आपको अगर दशहरा की छुट्टी कैद हुई तो ये फॉर्मेट बदल जाएंगे, यानी दशहरा पूजा बाद जा सकते हैं। लेकिन तमाम अटकलों के बीच छुट्टी की प्रक्रिया हलचल हो गई है तेज। हो सकता है कि आज शाम कल तक पत्र अगर जारी हो जाते हैं तो ये आपके लिए बड़े अपडेट्स होंगे। और बता दें कि ये प्रक्रिया संभवतः हाईटेक अभियान की दबाव और शिक्षकों की मांग और शिक्षक संघों की मांग के बीच सरकार उपू में पड़ी हुई है, लेकिन पत्र का इंतजार आपको करना ही होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट खबर की रुख करते हैं कि छुट्टी विस्तार, छुट्टी का बढ़ने का आसार तो बढ़ गए हैं। इसी बीच आपको बता दें कि सक्षमता वन जीरो की काउंसलिंग के लिए बड़ी खुशखबरी अपडेट्स आ रहे हैं कि दशहरा पूर्व जो है आपका काउंसलिंग कराई जा सकती है, यानी कि छुट्टी में भी आपके काउंसलिंग प्रोसेस चल सकते हैं। इसके लिए आप रेडी रहिएगा। जी हाँ फ्रेंड, बीएसबी के गहरी मंथन के बाद ये आ रही है बड़ी अपडेट्स। तो आपके लिए जो सक्षमता वन जीरो में मिसमैच, दबाव फूल और ओटीपी नहीं आए हैं, उनके लिए एक बड़े अपडेट्स है कि अगर दशहरा पूर्व पहले हो जाता है तो ये बेस्ट ऑफ लक कहा जाएगा। नेक्स्ट खबर की रुख करते हैं, क्या दशहरा समेत 10 प्लस छुट्टी की डिमांड रखी गई है और इस पर मोहर जल्द लगने के आसार बढ़ गए हैं। तो फ्रेंड्स, हमने जैसे कहा कि आजकल आपको इंतजार करना होगा। और SSA आवंटन को लेकर के 14 अरब प्लस की राशि कमी नॉन शून्य हो गई है। फ्रेंड्स, बहुत उम्मीदें है कि आज शाम तक आ जाए और नहीं तो कल निश्चित निश्चित ही आएगी राशि। उसके बाद आपकी अनुपस्थिति विवरणी जो पहुंची है उसके अनुरूप दशहरा पूर्व भुगतान की प्रक्रिया SSA जीओबी और साथ ही साथ नियोजित शिक्षकों साथी के लिए अपनाई जाएगी। ये तमाम प्रकार की अपडेट थे जो आपके लिए आए थे। खबरें अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करेगा। Thanks for video watching.